ओम आदित्याई नम्हा आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर हादिक स्वागत है आज इस वीडियो में आप रिस्पान करेंगे जेस्ट मास महतमे के अध्याई 24 से लेकर अध्याई 29 तक क्योंकि इस बीच में मैं आपको लगातार जेस्ट मास महतमे की कथाई नहीं सुना पाई थी इसके लिए अगर हो सके तो मुझे शमा कीजेगा आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक और जानकारी मैं आप सभी को देदू कि आप में से हो सकता है कि बहुत से लोग जिन्होंने एकादशी का वरत रखा हो या आगे भी रखते हो तो आप में से कुछ लोगों ने मुझसे एकादशी वरत के उद्यापन की विधी के बारे में पूछा था तो उद्यापन की एक कंप्लीट विडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है आप चाहें तो उस विडियो को देख सकते हैं जेस्ट मास महातम्य के बाद आप आशार मास के महातम्य की कथाएं भी इसी तरह से हमारे चैनल पर नियापूरवक सुन सकते हैं अगर आपको मारे चैनल पर ये कथाएं सुनना पसंद हूँ तो आएए रस्पांद करते हैं आज के अध्यायों का अध्याय 24 ब्रहमादी देवताओं द्वारा भगवान सूरी की इस्तुति और वर की प्राप्ति का वर्णन सुमंतु मोनी कहने लगे हे राजन भगवान सूरी की भगती पूजा और उनके लिए दान करना तथा हवन करना सभी के वश की बात तो नहीं है और उनकी भगती और ज्यान और उसका अभ्यास करना भी अत्यंत दुरलब है फिर भी उनके पूजन इस्मरण से इसे प्राप्त किया जा सकता है सूरी मंदिर में सूरी की परिक्रमा करने से ये सदा प्रसन रहते हैं सूरी चकर बनाकर पूजन और सूरी नारेंड का इस्तोत्र पाठ करने वाला विक्ति इच्छित फल और पुण्य तथा विश्यों का परित्याग कर भगवान सूरी में अपने मन को लगा देने वाला मनुष्य निर्भीक होकर उनकी निश्चल भक्ती प्राप्त कर देता है राजा शतानिक ने पूछा मुझे भगवान सूरी के पूजन की विधी सुनने की बड़ी ही अभिलाशा है मैं आपके ही मुख से सुनना चाहता हूँ करपाकर कहिए कि सूरी की प्रतिमा इस्थापित करने से कौन सा पुर्णी और फल प्राप्त होता है तथा सम्मार्जन करने और गंध आधी के लेपन से किस पुर्णी की प्राप्ती होती है आर्थी, निरित्य, मंगल गीत आधी कृत्यों के करने से कौन सा पुर्णि प्राप्थ होता है? अर्गदान, जल और पंचमृत आधी से इस्नान, कुश, रक्त, पुष्प, स्वन, रत्न, गंध, चंदन, कपूर आधी के द्वारा, पूजन, गंध आधी विलेपन, पुरान श्रवन और वाचन, अव्यंगदान और व्योम रूप में भगवान सूर्य तथा अरुन की पू के विशे में सुनिये, कल्प के प्रारंब में ब्रहमादी देवकन एहंकार के वशीबूत हो गए, तम रूपी मोह ने उन्हें अपने वश में कर लिया, उसी समय उनके एहंकार को दूर करने के लिए एक महनिय तेज प्रकट हुआ, जिससे ये संपोन विश्व व्याप्त ह हो गया, अंधकार नाशक तथा सो योजन विस्तार युक्त वह तेज बंजुर आकाश में ब्रहमन कर रहा था, उसका प्रत्वी पर कमल की करने का की भांती दिखलाई दे रहा था, ये देख ब्रहमादी देवकन परस पर इस प्रकार विचार करने लगे, कि हम लोगों का त ये तेज प्रादुर भूत अर्थात प्रकट हुआ है, ये तेज कहां से प्रकट हुआ, इस विशे में कुछ ना जान सके, और इस तेज ने सभी देवकनों को आश्चरी चकित कर डाला था, तेजा दीपती उन्हें दिखाई भी नहीं पड़े, तब भ्रहमादी अपने विराट रूप में प्रकट हो गए, उस महनी तेज स्वरू भगवान भासकर की देवगन प्रथक प्रथक बंदना करने लगे, ब्रहमाजी की इस्तुती का भाव इस प्रकार है, ब्रहमाजी ने इस प्रकार इस्तुती की, हे देव देवेश, आप सहस्तरों किरणों से प्रकाश मान हैं, हे कौन वल्लब, आप संसार के लिए दीपक हैं, आपको नमस्कार है, अंतरिक्ष में इस्तित होकर संपूर्ण विश्व को प्रकाशित करने वाले भगवान भासकर, विश्नु, काल चक्र, अमित तेजस्वी, सोम, काल, इंद्र, वसू, अगनी, खग, लोकनाद तथा एक चक्र वाले रत से युक्त ऐसे नाम वाले आपको नमस्कार है, आप अमित तेजस्वी और संसार के कल्यान तथा मंगलकारक है, आपका सुन्दर रूप अंधकार को नस्ट करने वाला है, आप तेज की निधी हैं, आपको नमस्कार है, आप धर्म आदी चतरवर्ग स्वरूप हैं, तथा अमित तेजस्वी हैं, क्रोध लोब से रहित हैं, संसार की स्थिती में कारण है, आप शुब और मंगल स्वरूप हैं, तथा शुब और मंगल के प्रदाता हैं, आप परम शांत स्वरूप हैं, तथा ब्रहमन और ब्रहम रूप हैं, ऐसे ह पर ब्रह्म पर्मात्मा जगत्पते आप मेरे उपर प्रसंद होईए आपको नमस्कार है ब्रह्मा जी के बाद शिवजी ने महातेजस्वी सूरि नारायन को प्रणाम करके उनकी इस्तुति इस प्रकार की विश्व की स्थिति के कारण सुरू भगवान सूरिदेव आपकी जय हो अजे, हंस, दिवाकर, महाबाहु, भूधर, गोचर, भाव, खग, जगत्पती, भानू, काल, अनंत, समवत्सर तथा शुभानन आपकी जय हो कश्यप के आनंद वर्धन, अधितिपुत्र, सबताश्व वाहन, सबतेश, अंधिकार को दूर करने वाले आपकी जय हो विदांग रूप, ग्रहरूप, सत्यरूप, सुरूप, क्रोधादी के विनाशक, कल्यान, पक्षिरूप तथा यतिरूप आपकी जय हो हे प्रभू, आप विश्व रूप, विश्व कर्मा, ओंकार, वशटकार, स्वाहकार तथा स्वधा रूप हैं और आप ही अश्वमेध रूप, अगनी और अर्यमा रूप हैं संसार उपी सागर से मुक्ष दिलाने वाले हैं जगतपते, मैं संसार सागर में डूब रहा हूँ, मुझे अपने हाथ का अवलंबन दीजे, आपकी जय हो भगवान शिपके बाद, भगवान विश्णू ने सुरिनारायन को श्रद्धा और भक्ती पूर्वक प्रणाम कर उनकी इस्तुति इस प्रकार की भूत भावन देवदेवेश आप दिवाकर, रवी, भानू, मारतंट, भासकर, भग, इंद्र, विश्णू, हरी, हंस, अर्क इन रूपों में प्रसिद्ध हैं आपको नमस्कार है हे लोक गुरो, विभू, त्रिनेत्रधारी, त्रिमूर्ती, त्रगती हैं आप छे मुक, चौबिस पाद तथा पारह हाथ वाले हैं समस्त लोकों तथा प्राणियों के अधिपती हैं देवताओं तथा वर्णों के भी आप ही अधिपती हैं आपको नमस्कार है हे जगत स्वामिन, आप ही ब्रह्मा, रुद्र, प्रजापती, सोम, आधित्य, ओंकार, ब्रस्पती, बुद्ध, शुक्र, अगनी, भग, वरुन हैं आप से ही ये संपूर्ण चराचर जगत व्यापत हैं देवता, असुर, तथा मनुष, आधि सभी आप से ही उत्पन हुए हैं हे अनग, कल्प के आरंभ में संसार की उत्पती, पालन और संघार करने के लिए ब्रह्मा, विश्नु और शिप उत्पन हुए हैं आपको नमस्कार है ब्रह्मादी देवताओं की इस्तुती से भगवान सूरिनारन बहुत ही प्रसन हुए और उन्होंने ब्रह्मा, विश्नु तथा महादेव को अपनी अखंड भक्ती तथा अपना अनुराग प्राप्त करने का वर प्रदान करते वे कहा हे विश्नो, आप देव, दानव, यक्ष, राक्षस, गंधर्व, आदी सभी पर विजय प्राप्त कर अजे रहेंगे संपुर्ण संसार का पालन करते वे, आपकी मेरे उपर अचल भक्ती बनी रहेगी ब्रह्मा भी इस जगत की स्रस्टी करने में समर्थ होंगे और मेरे प्रसाद से शंकर भी इस संसार का संगहार कर सकेंगे, इसमें कोई संदे नहीं मेरी पूजा के फलसरूप, आप लोग ज्यानियों में उत्क्रिष्ट स्थान प्रात कर लेंगे भगवान सूर्य के इन वचनों को सुनकर महादेवजी इस प्रकार बोले हे भगवन, हम लोग आपकी आराधना किस प्रकार करें? उसे आप बताइए, हमें आपकी परम पूजने मूर्ती तो दिखाई नहीं दे रही केवल प्रकाश की आकरती और मात्र तेज ही दिखाई पड़ रहा है ये तेज आकार विहिन होने के कारण हिर्दे में स्थान नहीं पा रहा जब तक मन किसी विशे वस्तु में नहीं लगता, तब तक किसी भी व्यक्ती की भक्ती या इच्छा उस विशे वस्तु को प्राप्त करने की होती ही नहीं जब तक भक्ति उत्पन नहीं होगी, तब तक पूझन आधी करने में भी कोई समर्थ नहीं होगा इसलिए आप साकार रूप में प्रकट होएं जिससे की हम लोग उस साकार रूप का दर्शन पूझन अरचन कर सिद्धी को प्राक्त करने में समर्थ हो सकें तब भगवान सूर कहने लगे महादेव जी आपने बड़ी उत्तम बात पुछी है अब आप दत्त चित्त होकर सुनिए इस जगत में मेरी चार प्रकार की मूर्तियां हैं जो संपुन संसार को व्यवस्थित करती हुई स्रजन, पालन, पोशन तथा संगहार आदी में प्रत्य राजसी मूर्ति है जो ब्रहमी शक्ती के नाम से प्रसित है वह कल्प के आदी में संसार की स्रस्टी करती है दूसरी सात्वी की मूर्ति विश्णु रूपिनी है जो संसार का पालन और दुस्टों का विनाश करती है तीसरी मूर्ति तामसी है जो भगवान शंकर के नाम से विख्यात है वह हाथ में त्रिशूल धारण किये कल्प के अंत में विश्व स्रस्टी का संगहार करती है मेरी चौथी मूर्ती सत्व आदि गुणों से अतीत तथा उत्तम है और वह इस्थित रहते वे भी दिखाई नहीं पड़ती उस अद्रिश शक्ती के द्वारा ये समस्त संसार विस्तार को प्राप्थ हुआ है उंकार ही मेरा स्वरूप है ये सकल तथा निशकल और साकार और निराकार दोनों ही रूप में है ये संपुन संसार में व्याप्त रहते हुए भी सांसारिक कर्मफलों में लिप्त नहीं रहती जल में पद्मपत्र की भाती अलिप्त रहती हैं ये प्रकाश आप लोगों के अज्यान को दूर करने तथा संसार में प्रकाश करने के लिए उत्पन हुआ है अब आप लोग मेरे इस अर्ष्प्रिस्ट अर्थात निरलिप्त रूप की आराधना करें इस प्रकार सूरे नारायन के वचन सुनकर भगवान विश्णु ने उन्हें प्रणाम करके कहा हे देव हम सभी लोग उत्तम सिध्धी प्राप्त करने के लिए आपके परम तेजस्वी व्योम रूप का पूजिन अर्चन किस विधी से आराधना करें हे परम पूजित करप्या आप उस विधी को बतला कर मुझ सहीत ब्रह्मा और शिप पर दया कीजिए जिसे हम लोगों को परम सिध्धी प्राप्त हो सके और हमें कोई विग्न बाधा भी नहाए तब भगवान सूरे बोले देवताओं में इस्रेष्ट वहिवासु देव आप अब शांत चित्थ होकर सुनिए आपका प्रश्ण उचित ही है मेरे अनुपम व्योम रूप की आप लोग आराधना कीजे मेरी पूजा मध्यान काल में भक्ती पूर्वक सदयव करने से इच्छित भक्ती की प्राप्ती हो जाती है भगवान सूरे के इस वचन को सुन कर ब्रहमादी देवताओं ने प्रणाम करके कहा हे देव आप धन्य हैं हम लोगों को आपने अपने तेज से प्रकाशित किया है हम लोग करत करत्य हो गए आपके दर्शन मात्र से ही सभी लोगों को ज्यान प्राप्त हुआ है तथा तम, मोह, तंद्रा, आदि सभी छड़ मात्र में ही दूर हो गए है हम लोग आपके ही तेज के प्रभाव से उत्पत्ती, पालन और संघार करते हैं अब आप व्योम के पूजन विधी को बताने की करपा कीजिए तब भगवान आदित कहने लगे हे देवतागणों, आप लोग सत्ती ही कह रहे हैं जो मैं हूँ वही आप लोग भी हैं अर्थात आप लोगों के स्वरूप में मैं ही इस्थित हूँ एहंकारी, विमूर, असत्य, कलह से युक्त लोगों की कल्यान के लिए तथा आप लोगों के अंधकार, अर्थात, तम, मोह, आदि की निवृति के लिए मैंने तेजो में स्वरूप प्रकट किया इसलिए एहंकार, मान, दर्प, आदि का परित्याग कर श्रद्धा भक्ती पूर्वक निरंतर अब आप लोग मेरी आराधना करे इससे मेरे सकल, निशकल, उत्तम, स्वरूप का दर्शन प्राप्थ होगा और मेरे दर्शन से सभी सिद्धियां प्राप्थ हो जाएंगी इतना कहकर, सहस्त्र किरन भगवान सूर्य देवताओं के देखते देखते अंतर ध्यान हो गए भगवान भास करके तेजस्वी रूप का दर्शन कर ब्रह्मा, विश्नु और शिप सभी आश्चरी चकेत होकर परसपर कहने लगे ये तो अधिति पुत्र सूर्य नारायन है ये महा तेजस्वी लोगों को प्रकाशित करने वाले सूर्य नारायन है इन्होंने हम सभी लोगों को बहान अंधकार रूपी तम से निवृत कर दिया है हम अपने अपने स्थान पर चल कर अब इनकी पूजा करें जिससे इनके प्रसाद से हमें सिद्धी की प्राप्ती हो सके उस व्योम रूप की श्रद्धा भक्ती पूर्वक पूजन करने के लिए ब्रह्मा जी पुष्कर छेत्र में भगवान विष्णू शाल ग्राम में और व्रिशब ध्वज शंकर गंध मादन परवत पर चले गए वहां मान दर्प तथा एहनकार का परित्याग कर ब्रह्मा जी चार कोण सी युक्त व्योम की भगवान विष्णू चक्र में अंकित व्योम की और शिफ अगनी रूपी तेज से अभीभूत व्योम वृत्त की सदा भक्ती पूर्वक पूजा करने लगे ब्रह्मादी देवता, गंध माला, निरत्य गीत आदि से दिव्य सहस्त्र वर्षो तक सुर्य नारायन की पूजा कर उनकी अचल भक्ती और प्रसंदता प्राप्ती के लिए उत्तम तपस्या में लीन हो गए सुमंतु मुनी बोले, महराज देवताओं के पूजन से प्रसंद होकर वे एक रूप से ब्रह्मा के पास, एक रूप से शंकर के पास, तथा एक रूप से विश्नु के पास गए और अपने चतुर्थ रूप से रथारोड होकर आकाश में इस्तित भी रहे भगवान सूरी ने अपने योगबल से प्रथक प्रथक उन्हें दर्शन दिया दिवरत पर आरोड सूरी देव ने अपने अद्बुत योगबल से देखा कि चतुर्मुक ब्रह्मा जी का मलमुक व्योम की पूजा में अत्यंति श्रद्धा भक्ति से नत्मस्तक है ये देखकर ब्रह्मा जी से भगवान सूरी देव ने कहा हे सूरी स्रेष्ट देखो मैं वर्देने के लिए उपस्तित हूँ ये सुनकर श्री ब्रह्मा जी हर्ष से प्रफुलित हो गए और हाथ चोड़कर उनके कमल मुख को देखकर अतिविनम्र भाव से प्रणाम कर प्रार्थन करने लगे देवेश आप प्रसन हैं तो मेरे उपर कृपा कीजिए हे देव आपके अतिरिक्ट मेरे लिए अन्य कोई गती नहीं है ब्रह्मा जी की बात सुनकर भगवान सोरे बोले जैसा आप कह रहे हैं उसमें विचार करने की कोई बात नहीं हे ब्रह्मा जी आप कारण रूप से मेरे प्रथम पुत्र के रूप में उत्पन होईए अब आप वर मागे मैं वर देने के लिए ही आया हूँ ब्रह्मा जी कहने लगे हे भगवन यदि आप मेरे उपर प्रसन हैं तो मुझे उत्तम वर दीजे जिससे मैं स्रस्टी कर सकूँ भगवान आदित्य कहने लगे हे जगत पती चत्रमुक ब्रह्मन आपको मेरे प्रसाद से सिद्धी प्राप्थ हो जाएगी और आप इस जगत के स्रस्टी करता होंगे तप श्री ब्रह्मा जी कहने लगे हे जगनात मेरा निवास किस स्थान पर होगा भगवान सूरी कहने लगे जिस स्थान पर मेरा महद व्योंग प्रस्ट श्रंग से युप्त उत्तम रूप रहेगा वहीं कदम रूप में आप नित इस्थित रहेगे पूर्वदिशा में इंद्र अगनी कोण में शांडली सुत अगनी दक्षिन में यम नेरिति कोण में नेरिती पश्चिम में वरोन और वायव्य कोण में वायू तथा उत्तर दिशा में कुबेर का निवास रहेगा इशान कोण में शंकर और आपका तथा मध्य में विश्नु का निवास रहेगा ब्रह्मा जी कहने लगे देव आज मैं करत करत्य हो गया जो कुछ भी मुझे चाहिए था वो सब मुझे प्राप्त हो गया सुमंतु मुनी बोले राजन इस प्रकार भगवान आदित ब्रह्मा जी को वर्व प्रदान कर उनके साथ गंद मादन परवत पर चले गए वहां उन्होंने देखा भूत भावन शिव तीवर तपस्या में संगलगन है वे तेज से युक्त व्योम का पूजन कर रहे हैं इस प्रकार शिव जी द्वारा पूजन अर्चन को देखकर भगवान भासकर प्रसन हो गए 26 अध्याय प्रारम भगवान शिव को इस प्रकार तपस्या में लीन देखकर सुर्य भगवान कहने लगे भीम मैं तुमसे अतिप्रसन हूं वत्स वर्मा को मैं वर देने के लिए ही यहां पस्तित हुआ हूँ इस पर महादेव जी ने सास्टांग प्रणाम कर श्री सूरी नाराइण देर की इस्तुति की और कहने लगे ही देव आप मुझे पर क्रपा कीजिए आप जगत पती हैं संसार का उधार करने वाले हैं मैं आपके अंश से आपके पुतर के रूप में उत्पन हुआ हूँ आप वही कीजिए जो एक पिता अपने पुतर के लिए करता है ये वचन सुनकर भगवान सूरी बोले शंकर जो तुम कह रहे हो उसमें कोई भी संदेर नहीं मेरे ललाट से तुम पुतर रूप में उत्पन हुए हो जो तुम्हारे गंधर्व देव दानव आधी पर मैं विजय प्राप्त कर सकूं और युग के अंत में प्रजा का संगहार कर सकूं हे देव मुझे उत्तम इस्थान भी प्रदान करें भगवान सूर्य ने ऐसा ही होगा कहकर कहा कि इसे प्रकार तुम मेरे परम व्योम रूप की पूजा प्रत देने वाले शालग्राम अर्थात मुक्तिनाथ छेत्र में गए वहां उन्होंने देखा कि वे कृष्णा जिन धारण कर शांत चित्त होकर परम उत्कृष्ट तपस्या कर रहे हैं और हिर्दय में भगवान सूर्य का ध्यान कर रहे हैं भगवान भासकर ने अतिप्रसन होकर उनसे कहा हे विष्णो मैं आ गया हूँ मुझे देखो भगवान विष्णो ने उन्हें सर जुका कर प्रणाम किया और कहने लगे हे जगनात आप मेरी रक्षा केजे मेरे उपर दया केजे मैं आपका दूसरा पुत्र हूँ पिता अपने पुत्र पर जैसी कृपा द्रिष् हो गया हूँ जो कुछ भी इच्छा हो मांग लो मैं वर प्रणान करने के लिए यहां पर आया हूँ सूर नारायन के वचन सुन कर भगवान विष्णो कहने लगे हे भगवन आज मैं कृत क्रत्य हो गया मेरे समान कोई भी धन्य नहीं है क्योंकि आप संतुस्ठ होकर मुझे स्वयम वर देने आ गए आप अपनी अचल भक्ति और शत्रु को पराजित करने की शक्ति मुझे प्रणान कीजे और जैसे मैं संसार का पालन कर सकूं ऐसा वर भी प्रणान कीजे मुझे इस प्रकार का इस्थान दीजे जिससे की मैं सभी लोकों में यशश्वी बल और वीर यश और सुक से संपन हो सकूं भगवान विश्णु की बात सुनकर भगवान सुर इस प्रकार कहने लगे तधास तु महाबा हो तुम ब्रह्मा के छोटे और शिव के बड़े भ्राता हो तुम्हें सभी देवता नमस्कार करेंगे तुम मेरे परम भक्त और परम प्रे हो इस सभी आयूदों में उत्तम और दुस्टों का विनाशक है समस्त लोग इसे नमस्कार करते हैं सुमंतु मुनी बोले राजन इस प्रकार भगवान भासकर भगवान विश्णु को वरप्रदान कर अपने लोग को चले गए और ब्रह्मा विश्णु तथशंकर ने भगवान संखार करने की शक्ति प्राप्त की ये आख्यान अति पवित्र पुण्य और सभी प्रकार के पापों का नाशक है यह तीन देवों का उपाख्यान है और तीन देवता इस लोग में पूजित हैं यह तीन स्वर्ग अर्थ और काम का साधन है ये धर्म, स्वर्ग, आरोग धन्धान को प्रदान करने वाला है जो भी व्यक्ति इस आख्यान को प्रति दिन सुनता है अत्वा जो इन तीन इस्तोत्रों का पाठ करता है वह आगने विमान पर आरूड होकर भगवान सुर्य के परंपद को प्राप कर लेता है पुत्रहीन, पुत्र, निर्धन, धन, विद्यार्थी, विद्या प्राप कर तेज में सुर्य के समान प्रभा में उनकी किरणों की समान हो जाता है और अनंत काल तक सुख भूप कर ग्यानियों में उत्तम इस्थान को प्राप्त करता है आप सुनिए अध्याई 27 से लेकर 29 तक का वर्णन राजा शतानिक ने पूछा हे ब्रहमन जिन तेजस्वी भगवान सूर नाराय ने ब्रहमाजी को वर्प्रदान किया देवताओं और प्रत्वी को उत्पन किया जो ब्रहमादी देवताओं को प्रकाशित करने वाले तथा समस्त जगत के पालक, महा भूतो सहीद 14 लोकों के स्रस्टा, पुराणों में तेज रूप से इस्थित और पुराणों की आत्मा हैं तथा अगनी में स्वयम इस्थित हैं जिनके सहस्त्रो सिर, सहस्त्रो नेत्र अंधकार नाशक, लोक की शांती के लिए जो अगनी, वेदी, कुशा, शुरुवा, प्रोक्षणी, व्रत, आदी को उत्पन कर इनके द्वारा हव्य भाग ग्रहन करते हैं जो योग के अनुरूप, कर्मों के विभाजन तथा क्षण, काल, कास्ट, मुर्थ, तिथी, मास, पक्ष, समवत्सक, रितू, काल योग, विविद प्रमाण और आयू के उत्पादक तथा विनाशक हैं और जो परम जोतीत और परम तपस्वी हैं, जो अच्चित तथा परमात्मा के नाम से जाने जाते हैं, वे ही महर्शी कश्यप के यहां पुत्र के रूप में कैसे अफ् सुरिट हुए ब्रहमादी जिन braking उपासना करते हैं तक वेद विटाउं और देवताउं में प्रभु विष्णु हैं, जो सौम्य में सौम्य अगुनी में तेज सुरूप हैं। मनुष्यों में मनुरूप से तथा तपस्वियों में तपुरूप से विद्यमान हैं। जो विग्रहों में विग्रह हैं, जो देवताओं और मनिश्यों सहित समस्त लोकों को उत्पण करने वाले हैं, वे देवों के देव भगवान सूर किसलिए अधिती के गर्व से स्वयम उत्पण हुए? हे ब्रहमन इस विशे में मुझे महान आश्यर हो रहा है, भगवान सूर की उत्पत्ती से आश्यर चकित होकर ही मैंने आप से उनकी आख्यान को पूछा है, हे महामुने भगवान सूर के बलवीर, पराकरम, यश और उज्वलित तेजका आप वर्णन कीजिए, सुमन्तु मुन सुनिए, जो भगवान सूर सहस्त्रों नेत्रों वाले, सहस्त्रों किर्णों से युक्त और सहस्त्रों सिर तथा सहस्त्रों हाथ वाले हैं, सहस्त्रों मुक्टों से सुशोबित तथा सहस्त्रों भुजाओं से युक्त और अव्यव हैं, सभी लोकों के कल्यान और सभी लोक जो जो पुत्र उत्पन होते थे वे उसी क्षण मर जाते थे इस पुत्र विनाश को देखकर पुत्र शोक से दुखी होकर माता अधिती व्याकुल होकर अपने पती महर्शी कश्यप के पास गई वहां पहुँच कर अधिती ने देखा इस प्रकार से उन्हें इस्थित देखकर अधिती ने प्रार्थना करते भी कहा हे देव आप इस तरह निश्चिन्त होकर क्यों बैठे वे हैं? मेरे पुत्र उत्पन होते ही मृत्ति को प्राप्त होते जा रहे हैं अधिती के इस वचन को सुनकर रिश्यों में उत्तम कश्यप जी ब्रह्म लोग गए और उन्होंने अधिती की बाते श्री ब्रह्मा जी को बतलाई तब ब्रह्मा जी ने कहा पुत्र हमें भगवान भासकर के परम दुरलव इस्थान पर चलना चाहिए ऐसा कहकर ब्रह्मा कश्यप और अधिती के साथ विमान पर आरुण होकर सुर्य देव के भवन को चले गए उस समय सुर्य लोग की सभा में कहीं वेद ध्वनी हो रही थी कहीं यग्य हो रहा था ब्रह्मन वेद की सिक्षा दे रहे थे अठारा पुराणों के ग्याता विद्या विशारत भीमा संकक वेदान्त विदादी सभी सुर्य देव की उपासना में लगे वे थे विद्वान ब्रह्मन जब तब हवन आदी में संगलगन थे उसी सभा में रश्मी माली भगवान दिवाकर को महशी कशब आदी ने देखा देवताओं के गुरू ब्रस्पती असुरों के गुरू शुकराचार आदी भी वहीं पर भगवान सुर्य की उपासना कर रहे थे दक्ष प्रचेता पुलह मरीजी भ्रगू अत्री वसिस्ठ गौतम नारद अंतरिक्ष तेज प्रत्वी इसपर्ष शब्द रूप रस गंध प्रकृती रितू संकल प्रणव आदी बहुत से मूर्तिमान होकर भगवान भासकर की इस्तुती उपासना कर रहे थे अर्थ धर्म काम मोक्ष द्वेश हर्ष मोह मत्सर मान वैश्नव महेश्वर सौर मारुत विश्वकर्मा तथा अश्विनी कुमार आदी सुन्दर सुन्दर बचनों से भगवान सुरी का गुणगान कर रहे थे ब्रह्मा जी ने भगवान भासकर से निवेदन किया हे भगवन आप देव माता अधिती के गर्ब से उत्पन होकर लोग का कल्यान कीजे इस त्रेलोग को अपने तेज से प्रकाशित कीजे देवताओं को शरन दीजे असुनों का विनाश और अधिती पुत्रों की रक्षा क कीजे तब भगवान सूरी कहने लगे आप जैसा कह रहे हैं वैसा ही होगा प्रसन होकर महशी कश्यप देवी अधिती के आश्रम में चले आए और ब्रह्मा जी भी अपने लोग को चले गई तब सुमंतु मुनी बोले हे महराज कालांतर में भगवान सूरी अधिती के अनंद व्याप्त हो गया इस प्रकार देव माता अधिती के गर्व से भगवान सूरी के जन्म ग्रहन करने पर आकाश में दुन्दुभियां बचने लगी गंधर्वगण गान करने लगे द्वादश आत्मा भगवान सूरी की सभी देवगण रिशी महर्शी तथ दक्ष प और राक्षिस भी हाथ चोड़े खड़े थे पिता में ब्रह्मा भी स्वैम प्रत्वी पर आए और सभी देवता और इशी महर्शियों से बोले देवर्शी गण जिस प्रकार बालक रूप में उत्पन होकर ये सभी को देख रहे हैं उसी प्रकार ये लोकेश श्रीमान और विवस्वान रूप में विख्यात होंगे देव दानव यक्ष गंधर आदि के जो कारण है वे ही आदिदे भगवान सूर्य आदित्य हैं इस प्रकार कहकर पिता में ब्रह्माने देवताओं और रिश्यों सहित उन्हें नमस्कार कर विधी पूर्वक उनकी अर्चना की और फिर वे अपने अपने लोग को चले गए वेदोद्वारा गे तथा इंद्रादी बारहन नामों से युक्त भगवान सूर्य को पुत्र रूप में प्राप्त कर महर्शी कश्यप अधिती के साथ परम संतुस्ठ हो गए और सारा विश्व हर्ष से व्याप्त हो गया तथा प्रकार भगवान भासकर की आराधना करके ब्रह्मा जी ने स्रस्टी करने का वर प्राप्त किया और कश्यप मुनी ने भी भगवान भासकर को प्रसंद कर उन्हें पुत्र रूप में प्राप्त कर लिया आज की अध्याई समात उमीद करती हूँ ये वीडियो आपको आई हुगी.